चलिए आज बनाते हैं मोस्टली सबका फेवरेट rajma chawal. वैसे तो rajma chawal सबके घर में अलग अलग तरीके से बनता है, तो आज देखते हैं कि मैं rajma chawal कैसे बनाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने दो कप rajma ले लिया है और इसे मैंने धोकर रात में ही भीगने के लिए छोड़ दिया था। तो सुबह अच्छे से भीग गया है, अच्छे से फूल गया है। और अब इसके अंदर थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे और अब इसे रख देंगे बॉईल होने के लिए। तो तकरीबन पाँच से छः सीटी आने तक इसे हमें पकाना है। पाँच से छः सीटी में ये अच्छे से पक जाएगा। चलिए अब ले लेते हैं चावल, क्योंकि rajma के साथ तो चावल ही बहुत ही बढ़िया लगता है। तो यहाँ पे मैंने दो कप बासमती राइस ले लिया है और राइस को अच्छे से दो से तीन बार धो लेंगे और उसमें पानी डाल के उसे बॉईल करने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे मैंने दो कप चावल लिया था, तो मैंने दो ग्लास जितना इसके अंदर पानी ऐड कर दिया है। चलिए अब इसे रख देते हैं बॉईल होने के लिए। जब तक हमारे rajma और चावल पक रहे हैं तब तक हम और तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक जाली ले ली है, उसके ऊपर मैंने दो टमाटर, दो प्याज और लहसुन रख दिया है। उसे हम अच्छे से भून लेंगे गैस के ऊपर। और ये जो चावल है उसमें मैंने दो चम्मच भर के घी डाल दिया है, क्योंकि अभी घी ऐड करने से चावल में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। और ये जो प्याज, टमाटर और लहसुन है उसे हमें अच्छे से भून लेना है जब तक कि उसकी स्किन अच्छे से ब्लैक ना हो जाए, अंदर से अच्छे से पक ना जाए। तो आप देख सकते हो कि टमाटर, प्याज और लहसुन अच्छे से सिक गए हैं। चलिए अब इसे रख देते हैं साइड में ठंडा होने के लिए। तब तक थोड़ा सा साफ़ सफाई कर लेते हैं, क्योंकि ये जो मैंने भुना है उससे बहुत ही कचरा फैल गया है ये किचन में। ये देखिए चावल में भी थोड़ा बहुत गिर गया है। चलिए अब ये टमाटर, प्याज और लहसुन ठंडे हो गए हैं तो इन्हें हम छील लेते हैं। तो ये अच्छे से भून गए हैं तो इसका छिलका इजीली निकल जाएगा। आप देख सकते हो कि बहुत ही इजीली इसके छिलके जो हैं वो निकल रहे हैं। तो इस तरह हमें सबको अच्छे से छील लेना है। और हाँ, इसे मैंने मीडियम फ्लेम पे सेक लिया है। अगर आप हाई फ्लेम पे सेकोगे तो अंदर से थोड़ा सा कच्चा रह जाएगा। चलिए अब इसे बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लेते हैं और अब ले लेते हैं एक ब्लेंडिंग जार और सारा कुछ इसके अंदर डाल देते हैं। और अब ले लेंगे काजू। तो ये जो पेस्ट हम बना रहे हैं उसके अंदर हम थोड़े से काजू ऐड करेंगे। काजू ऐड करने से ये जो पेस्ट है बहुत ही स्मूथ बनती है और काजू का फ्लेवर इसके अंदर बहुत ही बढ़िया आता है। तो यहाँ पे मैंने मुट्ठी भर के काजू डाल दिए हैं और मैंने थोड़ा सा इसके अंदर पानी डाला है, ज़्यादा नहीं डाला है, ताकि ज़्यादा पानी डालेंगे तो ये जो पेस्ट है एकदम स्मूथ नहीं बनेगी। तो थोड़ा सा ही पानी डालेंगे और इस तरह इसे पीस लेंगे। तो आप देख सकते हो कि बहुत ही बढ़िया एकदम स्मूथ पेस्ट बन करके रेडी है। चलिए अब यहाँ पे मैंने ले ली है एक कढ़ाई और कढ़ाई में डाल देंगे तेल। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन चार से पाँच चम्मच जितना तेल ले लिया है और तेल को मैंने गर्म करने के लिए रख दिया है। अब ले लेंगे थोड़े से खड़े मसाले। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक तेज पत्ता, एक लाल सूखी मिर्च, एक दालचीनी और एक मैंने ले ली है बड़ी इलायची। चलिए तेल अच्छे से गर्म हो गया है, उसके अंदर डाल देते हैं एक चम्मच भर के ज़ीरा और ज़ीरा फूट जाए उसके बाद डाल देंगे सारे खड़े मसाले। खड़े मसाले को एक आधा मिनट हमें भून लेना है और उसके अंदर डाल देंगे ये जो पेस्ट हमने रेडी किया है वो, और ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा नमक, हल्दी और लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है ताकि ये जो सब्ज़ी हम बना रहे हैं, सॉरी ये जो rajma हम बना रहे हैं उसका कलर बहुत ही बढ़िया है। और अब डाल देंगे दो चम्मच भर के गरम मसाला। और ये जो ब्लेंडर जार है उसमें भी बहुत सारी पेस्ट अभी लगी हुई है, तो उसमें मैंने एक कप जितना पानी डाल दिया है और उसे भी मैंने डाल दिया है ये ग्रेवी में। और अब इसे ढक कर एकदम लो फ्लेम पे हमें पाँच मिनट पकने देना है। पाँच मिनट के बाद थोड़ा सा पानी और डालेंगे। यहाँ पे मुझे थोड़ी सी मिर्च कम लग रही थी क्योंकि हमारे घर में थोड़ा सा तीखा खाते हैं, तो मैंने थोड़ी सी मिर्च अभी और ऐड की है। आप जितना तीखा खाते हो उतनी आप ऐड कर सकते हो। और अब फिर से इसे ढककर पाँच मिनट एकदम लो फ्लेम पे हम फिर से पका लेंगे जब तक कि इसमें से तेल ना छूटने लगे। तो आप देख सकते हो कि ग्रेवी में से तेल छूटने लगा है। और अब इसके अंदर मैंने ऐड की है थोड़ी सी चीनी, क्योंकि हम गुजराती हैं तो हमें थोड़ा सा तो मीठा चाहिए। अगर आप नहीं ऐड करना चाहते हो तो आप उसे स्किप कर सकते हो, लेकिन हमें थोड़ा सा मीठा पसंद है तो मैंने एक चम्मच जितनी चीनी इसके अंदर ऐड की है। और अब इसके अंदर ऐड कर देंगे rajma और अब फिर से इसे हम पकने देंगे तकरीबन पाँच मिनट। तो एकदम लो फ्लेम पे इसे पकने देंगे और आप देख सकते हो कि हमारा rajma एकदम रेडी है। यहाँ पे प्याज और टमाटर को हमने पहले भून लिया था तो उसकी वजह से इसके अंदर बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। तो ये लीजिए, मैंने इसे सर्व कर लिया है। ऊपर से थोड़ी सी धनिया पत्ती और फ्राई किए हुए काजू से मैंने इसे गार्निश कर लिया है। तो आपको आज की rajma की रेसिपी कैसी लगी प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताना, और अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज एक लाइक जरूर कर देना। चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्णा।